नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर आपको बता दें, हिमाचल का अगला सीएम कौन होगा, जिसको लेकर Himachal Pradesh में जबरदस्त घमासान पिछले दो दिनों से देखने को मिल रहा है। पर बड़ी खबर आपको ये बता दें कि हाईकमान ने सुखविंदर सिंह सुक्खू के नाम पर मोहर लगा दी है। विधायक दल की बैठक हुई, बैठक में ये फैसला लिया गया। सीधी तस्वीरें आपको दिखाते हैं जहां पे सुखविंदर सिंह हाथ में गुलदस्ता लिए हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि नए नए सीएम के तौर पर इनके नाम पर मुहर तो लग गई है और खबर ये भी सामने आ रही है कि कल वो मुख्यमंत्री पद की शपथ भी ले लेंगे। पर Pratibha singh के समर्थकों में काफी ज्यादा नाराजगी है, क्योंकि जब से ये चर्चा चली कि सुखविंदर सिंह सुक्खू को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, तब से Pratibha singh के समर्थक सड़क पे उतर आए, धरने में बैठ गए और जबरदस्त नारेबाजी के साथ हंगामा Himachal Pradesh में देखने को मिल रहा है। तो हिमाचल में सीएम को लेकर क्या कुछ ताजा अपडेट है, ज्यादा जानकारी के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। लगभग नाम ये तय माना जाए सुखविंदर सिंह सुक्खू ही होंगे अगले सीएम।
बिल्कुल, नाम तो लगभग तय ही हो गया, विधायक दल की बैठक खत्म हो चुकी है और जिस तरीके से इन लोगों ने सुखविंदर सिंह सुक्खू के हाथों में कमान सौंप दी, गुलदस्ता दिए और Pratibha singh भी बगल में ही खड़ी दिखी, इससे लग रहा है कि अब सुक्खू के नाम पर मुहर लग गई है। लेकिन दो स्तर की बातें अभी बाकी है। Pratibha singh उनके बगल में खड़ी हुई थी, लेकिन उनके चेहरे पर खुशी कहीं नहीं दिखाई दे रही है। वो टेंशन में लग रही हैं, थोड़ी दुखी लग रही हैं, क्योंकि सुबह से हर बैठक में सबसे पहला दांव यही खेला गया था सुखविंदर सिंह सुक्खू के तरफ से कि जो विधायक नहीं है वो मुख्यमंत्री नहीं बनेगा। इनका मतलब था और मकसद साफ था कि Pratibha singh को दरकिनार करने के लिए एक तुरूप का पत्ता यही साबित हो सकता है, क्योंकि उनके परिवार जो Congress के लिए हिमाचल के लिए कर रहे हैं।
चलिए हम बातचीत कर रहे हैं और बड़ी खबर ये भी आ गई है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गया है। बघेल ने सुक्खू के नाम पर सहमति जताते हुए ये ऐलान कर दिया कि अगले मुख्यमंत्री Himachal Pradesh के सुखविंदर सिंह सुक्खू ही होंगे और mukesh agnihotri डिप्टी सीएम होंगे। कल ग्यारह बजे शपथ ग्रहण भी होगा। पर तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, ये सीधी तस्वीरें आप शिमला से देख रहे हैं जहां पे मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान हो गया है, साथ ही डिप्टी सीएम का भी ऐलान कर दिया गया है। Pratibha singh भी इस यहाँ पे मौजूद है, मतलब साफ है कि Pratibha singh भी सुखविंदर सिंह सुक्खू के नाम पर सहमति जताती हुई नजर आ रही है, पर समर्थकों में गुस्सा है। साथ ही डिप्टी सीएम का भी ऐलान हो गया है। राजीव जी, क्या लगता है समर्थक मानेंगे या नाराजगी जाहिर रहेगी?
देखिए, अभी डिप्टी सीएम का अनाउंस जो हुआ है, जो अनाउंस किया गया है, वो एक डिप्टी सीएम की बात हुई है, यानी mukesh agnihotri, Sukhwinder Singh Sukhu और Pratibha singh, इन तीनों के बीच बैलेंस करने की कोशिश की जा रही थी, जिसमें दो लोगों को बैलेंस किया गया। और जब ये बात चली कि Pratibha singh को सीएम नहीं बनाया जाएगा, तो Pratibha singh ने ये बात तो मान ली, लेकिन उनका ये कहना था कि अगर हमारे परिवार में से किसी और को भी इसके लिए आगे बढ़ाया जा सकता है। उनका इशारा विक्रमादित्य सिंह की तरफ था कि जो उनके बेटे हैं, विधायक हैं, उन पर तो सहमति बनाओ। आखिरकार सीएम के तौर पर सहमति नहीं बनी, लेकिन ये बात सामने आई कि वो डिप्टी सीएम से कम पर मानने वाले नहीं हैं। हाँ, ये अलग बात है कि डिप्टी सीएम के तौर पर हो सकता है कि रात रात तक एक और फैसला हो, क्योंकि ये खबर चल रही थी और ये सूत्र बताते हैं कि विक्रमादित्य सिंह को भी डिप्टी सीएम बनाने की बात चल रही है। अभी ये जो mukesh agnihotri हैं उनको तो इसलिए बनाया गया क्योंकि गांधी परिवार में भी बैलेंस करने की कोशिश की जा रही थी। गांधी परिवार में भी ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक नाम पर सहमति है। आला कमान मतलब केवल सोनिया गांधी नहीं है, आला कमान मतलब सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी, यानी प्रियंका वाड्रा भी हैं। प्रियंका गांधी का यहाँ पर इंटरेस्ट था और अभी भी इंटरेस्ट है, इसलिए उनके बीच भी पूरी तरह से सहमति अभी नहीं बनी है। और दूसरे स्तर पर ऐसा नहीं है कि सीएम के रेस में यही तीन लोग थे जिनकी सहमति की जरूरत थी। एक और नाम सामने आया था और वो है कुलदीप सिंह राठौर। कुलदीप सिंह राठौर पहले Himachal Pradesh Congress के अध्यक्ष रह चुके हैं, उनके बाद Pratibha singh को अध्यक्ष बनाया गया था और उनके पास भी 10 से 12 विधायकों का समर्थन है। तो ये नहीं कहा जा सकता कि Himachal Pradesh में Congress ने पूरी तरीके से Congress को एकजुट कर दिया है और आला कमान के फैसले को सब लोग मानने के लिए तैयार हैं। अभी भी जो तस्वीर है वो साफ नहीं है, धुंधली है। अभी भी ये लोग जल्दीबाजी में फैसला इसलिए ले रहे हैं और हड़बड़ाहट में विधायक दल की बैठक बुलाई, लोगों को सहमत करने की कोशिश की, इसलिए क्योंकि इनको डर लग रहा था कि कल से जो कवायद चल रही है सीएम की, उसके कारण कई विधायक इधर-उधर भागने के फिराक में हैं। और Himachal Pradesh में मेजोरिटी के लेवल पर Congress के पास इतने विधायक नहीं हैं कि अगर 10 विधायकों की संख्या घट जाए तो भी वो सरकार बनाने के लिए तैयार रहेंगे। 40 विधायक, 35 विधायकों की जरूरत, यानी 6 विधायक भी अगर खिसक जाते हैं तो बड़ा खेल हो जाएगा।
तो बड़ा खेल हो जाएगा।
इसलिए अभी घमासान खत्म नहीं हुआ है और जो समर्थक हैं Pratibha singh के, जो बार-बार नारेबाजी कर रहे हैं, हंगामा कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो Pratibha singh की सहमति उनको नहीं मिली हुई।
पर कहीं राजीव जी, ये जो जल्दबाजी में फैसला लिया जाए कि समर्थक उनके विधायक जो हैं वो इधर उधर खिसक ना जाए, ये जल्दबाजी में लिया हुआ फैसला आने वाले वक्त में काल ना हो जाए इनके लिए।
देखिए, ये Congress का इतिहास रहा है। जिस तरीके से Congress इस तरह के सिचुएशन में फंसती है तो उसका समाधान वहां पर उसके सरकार को गिरना होता है, क्योंकि जहां-जहां ऐसी स्थिति आई है वहां Congress के लिए मुसीबत खड़ी हुई है, चाहे कर्नाटक हो, मध्य प्रदेश हो या फिर अभी किसी और स्टेट में ज़्यादा समस्या नहीं आई, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में किसी तरीके से ये घसीट घसीट कर विवादों के बीच बनाए हुए हैं। और वहाँ भी एक तरह से राजस्थान में अगर देखा जाए तो जिस समय सचिन पायलट ने विद्रोह किया था उस समय वो कंफ्यूज थे, इतने ज़्यादा कंफ्यूज थे कि वो तय नहीं कर पा रहे थे कि वो किस खेमे में जाएं और अपने समर्थकों के साथ वो दूसरे सरकार बना सकते हैं या नहीं। लेकिन हिमाचल में वो स्थिति नहीं है। हिमाचल और राजस्थान में बहुत बड़ा अंतर है। हिमाचल की स्थिति मध्य प्रदेश टाइप की बता सकते हैं, कर्नाटक की तरह बता सकते हैं, क्योंकि वहां पर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच सीटों का अंतर इतना ज़्यादा नहीं था। और जहां तक विधायकों के भविष्य की बात है, कैरियर की बात है, वो ये समझ रहे हैं कि कांग्रेस की जीत जो Himachal Pradesh में हुई है वो जीत कांग्रेस और कांग्रेस के बड़े नेताओं के मेहनत के कारण नहीं हुई है, बल्कि एक महज इत्तेफाक है जिसके कारण 0.9% वोटों का अंतर सात सात आठ आठ जगहों पे 200-400 के वोट के मार्जिन से कांग्रेस का जीतना और एक अकस्मात जो रिवाज रहा है उससे सत्ता परिवर्तन की एक लहर, सत्ता विरोधी लहर, और इन मामलों में इनको लगता है कि अब आगे भी एक साल का या छः महीने का समय इनके लिए मुश्किल हो सकता है। और इस बात को लेकर कांग्रेस के अंदर भी चर्चा है, हड़बड़ाहट में लिया गया यह फैसला कांग्रेस के ऊपर भारी पड़ सकता है।
लेकिन ये फैसला कहा जा रहा था कि प्रियंका गांधी लेंगे लेंगी, तो सुखविंदर सिंह सुक्खू प्रियंका के करीबी हैं या राहुल गांधी के करीब है? क्योंकि उनका एक बड़ा भी बयान आ गया, कांग्रेस ने सुक्खू को जिम्मेदारी दे दी तो कह रहे हैं कि आला कमान का बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये फैसला किसके हाथ में था, किसके फैसले से सुखविंदर सिंह सुक्खू मुख्यमंत्री बने?
देखिए देखिए अभी आला कमान का मतलब राहुल गांधी के तरफ इशारा किया जाता है, क्योंकि इन लोगों ने जब कांग्रेस की बैठक हुई और Himachal Pradesh में जीत हुई तो उस समय खड़गे तक के बोल रहे हैं कि ये राहुल गांधी की जीत है, जबकि राहुल गांधी वहां पर रैली करने के लिए भी नहीं गए। लेकिन प्रियंका गांधी अभी भी उस स्थिति में नहीं है कि पूरी तरीके से कांग्रेस में फैसला ले सके। सोनिया गांधी, राहुल गांधी को वो पोजीशन मिला हुआ है और प्रियंका गांधी अभी स्ट्रगल कर रही हैं। तो आला कमान का मतलब है कि राहुल गांधी का फैसला है, सोनिया गांधी का फैसला है, लेकिन प्रियंका गांधी का कैंप अभी भी वहां नाराज चल रहा है। और इसके पीछे की बड़ी वजह है कि राहुल गांधी के प्रचार नहीं करने, इग्नोर करने के बावजूद इतना तवज्जो दिया जा रहा है और प्रियंका गांधी की टीम को दरकिनार किया जा रहा है।
दरकिनार किया जा रहा है।
ये जो डिप्टी सीएम का पोस्ट है mukesh agnihotri को जो बनाया जा रहा है, उसमें ये कहा जा रहा है कि इनकी नज़दीकी प्रियंका गांधी से पिछले कुछ समय से थी जब ये संगठन में काम कर रहे थे। और दूसरी तरफ Pratibha singh को भी बताया जा रहा है कि प्रियंका गांधी के करीबी रही हैं और उनके और प्रियंका गांधी के बीच के संबंध का आधार ही है कि अभी भी Pratibha singh के चेहरे पर खुशी नहीं दिखाई पड़ रही है और वो कभी भी पर्दे के पीछे से कोई बड़ा खेल कर सकती हैं और खेल की तैयारी के लिए Congress को तैयार रहना चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए। तो Himachal Pradesh से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Himachal Pradesh के सीएम का नाम का ऐलान हो गया है। सुखविंदर सिंह सुक्खू ही होंगे Himachal Pradesh के अगले सीएम। विधायक दल की बैठक हुई, बैठक में ये बड़ा फैसला लिया गया है। पर देखना होगा कि जिस तरह से पिछले दो दिनों से Himachal Pradesh में सीएम के नाम को लेकर घमासान छिड़ा हुआ था, अलग अलग गुट बन गए थे, वो सुखविंदर सिंह सुक्खू के नाम पे जो सहमति बनी हुई है उस पर वो अपनी हामी भर पाते हैं या नहीं, क्योंकि Pratibha singh के समर्थकों में भारी गुस्सा है। सुबह से ही नारेबाजी चल रही है, लोग धरने में बैठे हुए हैं। अब देखना होगा हिमाचल में सीएम के नाम को लेकर आगे और क्या कुछ घमासान होता है। पर बड़ी खबर आपको बता दें, ग्यारह तारीख को सीएम पद की शपथ लेंगे Himachal Pradesh के नए CM Sukhwinder Singh Sukhu. Camera person Ashok के साथ मैं पूजा, Capital TV.